बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome to our YouTube channel. आज की video university of agriculture Faisalabad के एडमिशन फॉल 2024 के रिलेटेड है। agriculture university Faisalabad में एडमिशन फॉल 2024 जो है वो स्टार्ट हो चुकी हैं। सबसे पहले तमाम कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको तमाम एडमिशन्स, जॉब्स और स्कॉलरशिप्स की Update जो मिलती रहे। इसके अलावा हमने स्टूडेंट्स के लिए online apply की सर्विसेज जो हैं वो भी स्टार्ट की हैं। आप घर बैठे कॉल या मैसेज के थ्रू हमसे अप्लाई करवा सकते हैं। online apply करवाने के लिए आप हमारे whatsapp नंबर 03186845766 पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। University of agriculture Faisalabad में फर्स्ट entry test के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट 27 जून 2024 है और फर्स्ट entry test जो है बेसिकली 14 जुलाई 2024 को कंडक्ट किया जाएगा। सेकंड entry test के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है बेसिकली 29 जुलाई 2024 है और सेकंड entry test जो है वो 4 अगस्त 2024 को कंडक्ट किया जाएगा। University of agriculture Faisalabad में एडमिशन फॉल 2024 के लिए अप्लाई करने के लिए अपने सबसे पहले university of agriculture Faisalabad की जो मेन वेबसाइट है इसे ओपन करेंगे। वेबसाइट ओपन करने के बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है एडमिशंस का, इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है अंडर ग्रेजुएट का। अंडर ग्रेजुएट के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एडवर्टाइजमेंट जो है वो भी शो हो जाएगी। एडवर्टाइजमेंट जो है वो चेक करने के बाद इधर टॉप पे आपको ऑप्शन शो हो रहा है apply online, click here. Click here के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने university of agriculture Faisalabad का अंडर ग्रेजुएट एडमिशन पोर्टल जो है वो ओपन हो जाएगा। सबसे पहले अपने एडमिशन पोर्टल पे अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट करना है। इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन का। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद अपने अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट करना है। सबसे पहले अपने ईमेल एड्रेस जो अपना वो इंटर करेंगे। इसके बाद ईमेल एड्रेस को अपने कंफर्म करना है। इसके बाद CNIC number अपने विदाउट डैशेज इंटर करना है। इसके बाद अपने पासवर्ड इंटर करना है। इसके बाद पासवर्ड को अपने कंफर्म करना है और ह्यूमन वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट करने के बाद अपने रजिस्टर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। एडमिशन पोर्टल पे अकाउंट जो है वो क्रिएट करने के बाद अपने अकाउंट को अपने लॉगिन करना है। अकाउंट लॉगिन करने के बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो रहा है click here to complete your profile, इस ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले अपने फुल नेम जो अपना वो इंटर करेंगे। इसके बाद फादर नेम अपने इंटर करना है। इसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ जो है अपनी वो इधर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जेंडर अपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपने रेजिडेंशियल कैटेगरी जो अपनी वो इधर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद रिलीजन का नेम अपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपने नेशनैलिटी अपने सेलेक्ट करनी है। इसके बाद ब्लड ग्रुप का नेम अपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ़ोन नंबर जो अपने वो इंटर करना है। इसके बाद अपने सेल फोन नंबर जो अपना वो इंटर करना है। इसके बाद अगर आपने हिफ्ज़ कुरान किया हुआ तो अपने येस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, अदरवाइज आपने नो के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपने नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करने के बाद अपने गार्डियन इन्फॉर्मेशन जो है अपनी वो इंटर करेंगे।
सबसे पहले अपने गार्डियन का नेम जो है अपना वो इंटर करेंगे। इसके बाद गार्डियन का रिलेशनशिप जो है अपने वो इंटर करना है। फॉर एग्जांपल फादर आपके गार्डियन है, मदर आपकी गार्डियन है या अंकल आपके गार्डियन है, अपने वो इधर इंटर करना है। इसके बाद फादर या गार्डियन का ऑक्यूपेशन जो है अपने वो इंटर करना है। इसके बाद एनुअल इनकम जो है अपने वो इंटर करनी है। इसके बाद C N I C number अपने इंटर करना है। इसके बाद सेलफोन नंबर जो है अपने वो इंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर अपने क्लिक करना है। गार्डियन इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करने के बाद अपने एड्रेस इन्फॉर्मेशन जो अपनी वो इंटर करेंगे। सबसे पहले अपने करंट एड्रेस की इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करेंगे। सबसे पहले अपने एड्रेस जो अपना वो टाइप करेंगे। इसके बाद करंट एड्रेस की यूनियन कौंसिल का नंबर जो है अपने वो इंटर करना है। इसके बाद करंट एड्रेस के पुलिस स्टेशन का नेम जो है अपने वो इधर इंटर करना है। इसके बाद इसी तरह अपने परमानेंट मेलिंग इन्फॉर्मेशन जो अपनी वो इंटर करेंगे। सबसे पहले अपने परमानेंट एड्रेस जो अपना वो इंटर करेंगे। इसके बाद अपने परमानेंट एड्रेस के यूनियन कौंसिल का नंबर जो है वो इंटर करेंगे। इसके बाद परमानेंट एड्रेस के पुलिस स्टेशन का नेम जो है अपने वो इंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर अपने क्लिक करना है। एड्रेस की इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करने के बाद अपने सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट की इन्फॉर्मेशन जो अपनी वो इंटर करेंगे। सबसे पहले अपने मैट्रिक के स्कूल का नेम जो है वो इंटर करना है। इसके बाद मैट्रिक के स्कूल का एड्रेस जो है अपने वो इंटर करना है। इसके बाद विलेज या टाउन का नेम जो है अपने वो इंटर करना है स्कूल के एड्रेस का। इसके बाद स्कूल की तहसील का नेम आपने इंटर करना है। इसके बाद स्कूल का डिस्ट्रिक्ट का नेम आपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपने बोर्ड का नेम जो है वो इधर इंटर करेंगे। इसके बाद अपने सर्टिफिकेट टाइप जो है वो सिलेक्ट करनी है। मैट्रिक किया या ओ लेवल किया आपने ये सिलेक्ट करना है। इसके बाद मैट्रिक के सब्जेक्ट्स के नेम जो है आपने वो इधर इंटर करने हैं। इसके बाद मैट्रिक का पासिंग ईयर आपने इंटर करना है। इसके बाद मैट्रिक का रोल नंबर आपने इंटर करना है। इसके बाद टोटल मार्क्स जो है आपने वो इंटर करने हैं। इसके बाद ऑब्टेन्ड मार्क्स जो है आपने वो इंटर करने हैं और ग्रेड जो है अपना वो इंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। मैट्रिक की इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करने के बाद अपने इंटरमीडिएट पार्ट वन की इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करनी है। सबसे पहले अपने बोर्ड का नेम जो है वो सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नेम आपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद सर्टिफिकेट का टाइटल जो है आपने वो सिलेक्ट करना है। एफएससी प्री इंजीनियरिंग की है, प्री मेडिकल की है, आईसीएस की है, आपने ये सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सब्जेक्ट्स के नेम जो है अपने वो इधर इंटर करने हैं। इसके बाद नीचे अपने पासिंग ईयर जो अपना इंटरमीडिएट का वो इंटर करेंगे। इसके बाद अपने एफएससी पार्ट वन के टोटल मार्क्स जो है अपने वो इंटर करने हैं, ऑब्टेन्ड मार्क्स जो अपने वो इंटर करने हैं और ग्रेड जो है अपने वो इंटर करने हैं। इन केस आपने एफएससी पार्ट टू के एग्जाम्स 2023 में क्लियर कर लिए हैं, इस सिचुएशन में भी जो है वो आपने सिर्फ और सिर्फ अपने एफएससी पार्ट वन के मार्क्स जो है वो इंटर करने हैं। इंटर करने के बाद अपने फिनिश के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। फिनिश के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद अपने टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है। नीचे आपको ऑप्शन शो हो रहा है एग्री एंड सबमिट का, एग्री एंड सबमिट के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है गेट वोचर का, गेट वोचर के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर आप स्पोर्ट्स बेस के ऊपर अप्लाई करना चाह रहे हैं तो अपने स्पोर्ट्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इनकेस आप को करिकुलर एक्टिविटीज़ की बेस के ऊपर अप्लाई करना चाह रहे हैं तो अपने इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इनकेस आप सेल्फ फिनांस प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो अपने सेल्फ फिनांस के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अदरवाइज आपने इन ऑप्शन को जो है वो सिलेक्ट नहीं करना। अगर आपने ओपन मेरिट बेस के ऊपर अप्लाई करना है तो आपने इनमें से किसी ऑप्शन को जो है वो सिलेक्ट नहीं करेंगे।
और जनरेट वोचर के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। जनरेट वोचर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने university of agriculture Faisalabad का एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फ़ी वोचर जो है वो शो हो जाएगा, जो कि बेसिकली थ्री थाउजेंड रुपीज़ का है, जो कि आप किसी भी अलाइड बैंक, एमसीबी बैंक और एचबीएल बैंक की ऑनलाइन ब्रांच में जो है वो सबमिट करवा सकते हैं। इसके अलावा आप फीस जो है वो बेसिकली वन बिल के थ्रू जो है वो भी पे कर सकते हैं, जो कि आप किसी भी इजी पैसा या जैज़ कैश एप्लीकेशन के थ्रू जो है वो पे कर सकते हैं। एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फ़ीस जो है वो पे करने के बाद आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगी। टेस्ट का रिजल्ट जो है वो अनाउंस होने के बाद, दोनों टेस्ट के रिजल्ट अनाउंस जब हो जाएंगे तो देन जो है वो आप प्रोग्राम के लिए अप्लाई करेंगे। Thanks for watching. For more information kindly subscribe our channel.